हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है भाइयों। जैसा कि भाइयों आप जानते हैं, राजस्थान के अंदर फिर से सरपंची का बिगुल बज चुका है। जी हाँ भाइयों, जिन पंचायतों में सरपंचों के चुनाव बाकी रह गए थे उनकी फिर से दिनांक आ चुकी है और अब उनमें होने हैं सरपंची के चुनाव। तो भाइयों जो सरपंची लड़ना चाहते हैं उन सभी के मन में एक ही सवाल उठ रहा है कि उनको सरपंच बनने के लिए क्या योग्यता और क्या डाक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। जी हाँ भाइयों, आज हम आपको इसी वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि अगर आप सरपंच बनना चाहते हो या फिर पंच बनना चाहते हो तो आपको किन किन दस्तावेज और क्या क्या योग्यता की जरूरत पड़ने वाली है। तो भाइयों वीडियो अंत तक बिना काटे पूरा देखना, हम आपको विस्तार से समझाएंगे। तो अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो आप आसानी से इन सारी बातों को जान पाएंगे। तो चलो भाइयों स्टार्ट करते हैं। देखो भाइयों, अब सरपंच बनने के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए वो ध्यान सुने। जिस ग्राम पंचायत से आप सरपंच पद के लिए खड़े हो रहे हो उस ग्राम पंचायत के आप मूल निवासी होने चाहिए, ये सबसे बड़ी योग्यता है। सरपंच बनने के लिए कम से कम 21 साल की उम्र तो आपकी होनी ही चाहिए। इससे कम उम्र का व्यक्ति ना तो लड़ सकता है या फिर चाहे आप इससे ऊपर कितने भी साल के हो, चाहे आप 100 साल के हो, तो भी आप सरपंची के चुनाव लड़ सकते हो। दूसरी बात, आप भारत का नागरिक होने चाहिए और जिस ग्राम पंचायत से सरपंच के लिए चुनाव पद का आप दावा कर रहे हो उस ग्राम पंचायत की मतदाता सूची में आपका नाम होना चाहिए, यानी कि उस ग्राम की वोटर लिस्ट में आपका नाम अवश्य होना चाहिए। साथ ही आपके दो या दो से ज़्यादा बच्चे नहीं होने चाहिए। तीन बच्चों वाले सरपंच का चुनाव नहीं लड़ सकते। सरकारी कर्मचारी सरपंच का चुनाव नहीं लड़ सकते। अगर आप किसी भी सरकारी गवर्नमेंट नौकरी पर हो तो आप बिल्कुल चुनाव नहीं लड़ सकते। साथ ही आपको अपनी संपत्ति का विवरण भी होना चाहिए, जितनी आपकी संपत्ति है वो आपको लिख कर देनी होगी। बात करते हैं जमानत राशि की। तो भाइयों जमानत राशि पंचायत के हिसाब से होती है, ये पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक जमा करानी पड़ती है। इसको हम जमानत राशि बोलते हैं। ये वोट से पहले आपको जमा करनी पड़ती है और ये हर पंचायत के हिसाब से होती है। सरपंच बनने के लिए कई राज्यों में तो अनपढ़ भी चुनाव लड़ सकते हैं और कई राज्यों में आठवीं पास योग्यता तय की गई है। तो राजस्थान में आपको आठवीं पास होना जरूरी है, तभी जाकर आप सरपंची का चुनाव लड़ सकते हैं। तो भाई ये तो रही योग्यता। अब बात करते हैं दस्तावेजों की। आप अपने पास क्या-क्या दस्तावेज रखें जब जाकर आप सरपंच का चुनाव लड़े। सबसे पहली बात तो आधार कार्ड, जिस पर आपकी जन्म तारीख होनी चाहिए। उसके बाद मतदाता पहचान पत्र, जिसको हम वोटर कार्ड बोलते हैं। तीसरा, दो बच्चों का आपको तहसील में जाकर शपथ प्रमाण पत्र बनवाना होगा। चौथी बात, आपको पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र भी बनवाना होगा। साथ ही आपके पास मूल निवास प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। साथ ही आपके पास आपकी जाति का प्रमाण पत्र भी होना जरूरी है। उसके साथ ही आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए। उसके साथ ही आपके पास शौचालय का शपथ प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर आपके घर में शौचालय नहीं है तो आप सरपंच का चुनाव नहीं लड़ सकते, इसका भी आपको शपथ प्रमाण पत्र बनवाना होगा।
पासपोर्ट साइज फोटो रखने होंगे। साथ ही आपके पास आय का प्रमाण पत्र होना चाहिए, ये भी तहसील से ही बनेगा आय प्रमाण पत्र जिसको हम बोलते हैं। साथ ही आपको एक एनओसी लेनी होगी जो आपको आपके पंचायत से ही मिल जाएगी, उसको हम कहते हैं एनओसी। ये सारे के सारे दस्तावेज आपको तैयार करके रखने होंगे, तभी जाकर आप सरपंची का चुनाव लड़ सकते हैं। अगर इनमें से कोई सा भी दस्तावेज आपके पास नहीं है तो आप सरपंची का पर्चा नहीं भर सकते। जी हाँ दोस्तों, तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? इस वीडियो में सिर्फ हमने आपको योग्यता और दस्तावेज ही बताई है। आने वाले वक्त में और भी अच्छे अच्छे वीडियो हम आपके लिए लेके आएंगे। आप किस प्रकार सरपंच का चुनाव जीत सकते हैं, साथ ही सरपंच की सैलरी कितनी होती है और भी अन्य जानकारी हमारे चैनल पर आपको उपलब्ध होगी। तो आप हमारे चैनल से जरूर जुड़ना। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको जरूर दबा लेना। सब्सक्राइब के साइड में ही एक घंटे का निशान है, उसको दबा लेना और ऑल पर क्लिक कर लेना, ताकि जैसे ही मैं नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो ये काम अवश्य कर लेना। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप सभी जगह, ताकि आपके यार दोस्तों को भी सरपंच की सारी योग्यता और दस्तावेजों के बारे में पता चल जाए। इसलिए वीडियो को तुरंत शेयर कर दें। तो भाइयों वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।